इंडिया इस बार ऑस्कर्स जीतने वाला है और अगर आप सोच रहे हैं कि मैं RRR की बात करने वाला हूं तो आप गलत हो। जी हाँ, RRR के पास एक दोस्त है जो उसके साथ ऑस्कर्स जीतने वाला है और उसका नाम है all that breathes. RRR तो ऑफकोर्स ऑस्कर्स में धूम मचाने वाला है और जीतने के भी चांसेस हाई है, लेकिन मैं कहूँ कि इस बार इंडिया को एक नहीं, दो नहीं, बल्कि तीन से भी ज़्यादा ऑस्कर्स मिलने का चांस है। तो all that breathes एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म है जो दिल्ली में बसे दो भाइयों की कहानी है जो अपने बेस, बेसमेंट में एक बर्ड हॉस्पिटल चलाते हैं और उनका एक फेवरेट बर्ड है जिसका नाम है the black kite. ये दोनों भाई ऐसे हजारों बर्ड्स की देखभाल करते हैं जो दिल्ली की पोल्यूशन की वजह से आसमान से गिरते हैं और कई कारणों की वजह से इंजर्ड हो जाते हैं और उनकी फैमिली और दिल्ली के कुछ किस्सों के बारे में ये डॉक्यूमेंट्री है। all that breathes के डायरेक्टर है shaunak sen. ये डॉक्यूमेंट्री जो है वो दु-, दुनिया भर में सबका दिल जीत रही है। बहुत सारे फिल्म फेस्टिवल्स में जाके अवार्ड्स भी जीत चुकी है और अभी भी और अवार्ड्स इसको जीतने बाकी है और ऑस्कर्स के बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर के अवार्ड के लिए ये एक स्ट्रॉन्ग दावेदार है। ऑस्कर्स को अभी चार महीने और है और तब तक ये और कई सारे अवार्ड्स के लिए हकदार है। इस फिल्म को बहुत ही अच्छा रिस्पॉन्स मिल रहा है सारे लोगों से जिन्होंने भी ये डॉक्यूमेंट्री देखी है और इस बार ये लग रहा है कि ये बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का ऑस्कर इंडिया के लिए जीत सकती है। ये अभी टॉप थ्री डॉक्यूमेंट्रीज में ट्रेंड कर रही है और मैं ये ऐसे ही क्यों बोल रहा हूँ आप सोच रहे होंगे, तो उसके लिए आप इसके अवार्ड्स और नॉमिनेशंस की लिस्ट देखिए जो इसको 24 नवंबर तक मिले हैं और एक स्पेशल वर्ल्ड रिकॉर्ड जो इस इंडियन डॉक्यूमेंट्री ने ब-, बनाया है जो इससे पहले किसी ने भी नहीं किया। सबसे पहले विनर्स की लिस्ट, उसमें cannes फिल्म फेस्टिवल में golden eye award, Sundance film festival में world cinema grand jury prize for best documentary और ये सबसे पहली फिल्म बनती है दु-, दुनिया भर में जिसने बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड जीता है at Sundance and Cannes film festival. इससे पहले किसी भी फिल्म ने दो, दोनों फिल्म फेस्टिवल्स में सेम अवार्ड नहीं जीता है फॉर बेस्ट डॉक्यूमेंट्री, तो ये एक वर्ल्ड रिकॉर्ड है। फिर उसके बाद लंदन फिल्म फेस्टिवल में Garrison award for best documentary film, फिर Hong Kong international film festival में golden Firebird award for best documentary, Asia Pacific screen award for best documentary, cinema eye honours award for the Unforgettables, Dockets 2022 में बेस्ट इंटरनेशनल फीचर और बेस्ट इंटरनेशनल एडिटिंग का अवार्ड, आईडीए अवार्ड्स में परे Lorenzo award, indie film site network advocate award doc NYC यानी New York documentary short list feature में इसको बेस्ट सिनेमेटोग्राफी का अवार्ड मिला है। और अगर आपका नाम इस शॉर्ट लिस्ट में आया है और अगर उसके ऊपर आपने एक अवार्ड जीता है तो नॉमिनेशन आपका 90 परसेंट तक कंफर्म हो जाता है। फिर कैरको फिल्म फेस्टिवल में silver horn with film with high artistic value, फिर वैलिडियोलिड इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल में फंडोज अवार्ड और उसके ऊपर बेस्ट डॉक्यूमेंट्री का अवार्ड भी ये जीत चुकी है। तो उसके ऊपर इन अवार्ड्स का रिजल्ट अभी भी आना बाकी है। तो ये रही वो लिस्ट। तो गौतम अवार्ड्स में ये बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए नॉमिनेट हुई है और इसका रिजल्ट 28 नवंबर को आएगा। फिर आईडीए अवार्ड्स में best feature documentary, best director, best cinematography और एडिटिंग के लिए ये नॉमिनेट हुई है और इसका रिजल्ट टेंथ दिसंबर को आएगा। फिर सिनेमा आई ऑनर्स अवार्ड में audience choice prize, outstanding non fiction feature, direction, production, cinematography और साउंड डिजाइन के लिए ये नॉमिनेट हुई है और इसका रिजल्ट ट्वेल्थ जनवरी को आएगा। फिर फिल्म इंडिपेंडेंट स्पिरिट अवार्ड्स में बेस्ट डॉक्यूमेंट्री के लिए नॉमिनेट हुई है और इसका रिजल्ट फोर्थ मार्च को आएगा। और ये रही वो लिस्ट जिसके लिए वो नॉमिनेट हुई थी लेकिन जीत नहीं पाई। फिर उसके बाद हम बात करेंगे आ, ये रही बाकी की लिस्ट आ, जो कि फिल्म फेस्टिवल्स में इसकी स्क्रीनिंग हुई है एज ऑफ नवंबर ट्वेंटी फोर्थ। तो अभी भी ऑस्कर्स को चार महीने बाकी है, तो और भी कई फिल्म फेस्टिवल्स में ये जाएगी और भी बहुत सारे अवार्ड्स के लिए नॉमिनेट होगी और बहुत सारे अवार्ड्स भी ये जीतेगी। तो हमें एज इंडियंस इस डॉक्यूमेंट्री को सपोर्ट करना चाहिए सोशल मीडिया पे कि ये ऑस्कर जीत पाए RRR के साथ। और RRR के अवार्ड्स के ऊपर भी वीडियो जल्द आने वाली है, तो उसके लिए सब्सक्राइब का बटन दबाइए। और अगर मैं कहूँ कि इंडिया के पास एक और फिल्म या डॉक्यूमेंट्री है RRR and all that breathes के अलावा जो ऑस्कर्स जीत सकती है, तो सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स में आपको क्या लगता है हमें ज़रूर बताइए। और इस वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिएगा कि लोगों को पता चले कि हम इस बार जीत सकते हैं और RRR अकेला नहीं है। तो thank you for watching, please subscribe and I will see you again in the next video. Till then bye bye.